फेसबुक पर मिला प्यार। मैं रानी हूँ और पूर्वी दिल्ली में रहती हूँ। मेरी लव स्टोरी मेरे हिसाब से बहुत अनोखी है। आज मैं आपको बताती हूँ मैं और मिस्टर शर्मा कैसे मिले। कुछ टाइम पहले हम दोनों आईबीबो पर मिले थे। दोनों ही एक दूसरे के लिए अननोन थे। कभी सोचा नहीं था कि कुछ टाइम बाद हमारी लाइफ इतनी बदल जाएगी। किसी ने ऐसा सोचा नहीं था कि फ्यूचर में हम रिलेशनशिप में होंगे। आर्यन बहुत सिंपल व्यक्ति हैं और मैं उसके बिल्कुल ऑपोजिट हूँ। गलती से भी हम दोनों की थिंकिंग मैच नहीं होती थी। आईबीबो पर चैट करते करते हमें काफ़ी टाइम हो गया था। हम फ्रेंड्स बने, फिर अच्छे फ्रेंड्स बने। आईबीबो से हम फेसबुक फ्रेंड्स बने। बिना देखे आर्यन ने मुझे प्रपोज किया, लेकिन मैंने उनका प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं किया। उस बात को नॉर्मली ले लिया। मुझे लगा कि ऐसे कैसे कोई किसी को बिना देखे जाने लाइक कर सकता है। हम अच्छे फ्रेंड्स बन गए थे। एक दूसरे को काफ़ी टाइम देते थे। सब ठीक था। लेकिन दो बार मेरे और आर्यन के बीच काफ़ी बड़ी लड़ाइयाँ हो गईं। यहाँ तक कि मैंने उन्हें फेसबुक से भी रिमूव और ब्लॉक तक कर दिया था। भगवान को जाने क्या मंजूर था कि उन्होंने फिर हमें मिला दिया। फिर हम नॉर्मल फ्रेंड्स से बेस्ट बडी बन गए। उसके बाद उन्होंने मुझे प्रपोज किया। फिर फाइनली मैंने उनको हाँ कर दी। आज मैं और आर्यन के साथ में बहुत खुश हैं और मुझे नहीं लगता है कि हमसे बेटर स्टोरी और किसी की होगी। जिस तरह से हम दोनों मिले, कोई सोच भी नहीं सकता था कि हम फ्यूचर में बेस्ट कपल होंगे। हम दोनों एक दूसरे को प्यार से ज़्यादा समझते हैं, साथ में प्रॉब्लम्स शेयर करते हैं। मुझे नहीं लगता शर्मा जी से बेटर मुझे और कोई कभी मिलेगा। हमारी लाइफ अब बिल्कुल नॉर्मल है। हम भी नॉर्मल कपल की तरह बाहर जाते हैं, साथ में टाइम स्पेंड करते हैं। I love you so much Golu Molu. वह मेरे लिए परफेक्ट हैं। मैं उन्हें छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी, कभी नहीं। हमें यह छोटी सी कहानी से शिक्षा मिलती है कि दोस्तों, आजकल फेसबुक पर ऐसा फ्रॉड बहुत हो रहा है, इसलिए हमेशा सावधान रहे और अनजान लोगों से जितना हो सके बात ना ही करे। एक छोटी सी लापरवाही आपकी पूरी जिंदगी बर्बाद कर सकती है। जब मेरे माँ बाप को इस सब के बारे में पता चल तो मुझे शर्मिंदगी तो हुई, लेकिन मैं खुश थी कि मेरी जिंदगी खराब होने से बच गई।